नमस्कार, आपका स्वागत है अर्चना हिडेन recipe में। तो चलिए ये कड़ाके की ठंड में एकदम गांव जैसी ऑथेंटिक लिट्टी चोखा की recipe मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसको खा के आपको मज़ा आ जाने वाला है। तो इसको हम आग में पकाइए, गोईठे की आग में इसको घी के साथ परोसे हैं और इसके अंदर फोड़ के भी घी डाला हुआ है दोस्तों। ये मतलब फ्रेंड और फैमिली के साथ ग्रुप में मिलके हम लोग लिट्टी चोखा का ये बैगन का चोखा बनाई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं प्रॉपर recipe. तो सबसे पहले बैगन को आग में पका ले या गोईठा में पका ले। तो ऊपर नीचे करने के कारण मैं इस तरह से कर रही हूँ। ये हरी मिर्च, लहसुन, चार नींबू और अदरक काट के मैं इस तरह से ले ली हूँ। साथ में पाँच प्याज है, प्याज घटेगी तो और भी लिया जा सकता है। अब फ़िलहाल मैं अभी इतना ही दिखा रही हूँ आपको। और ये सत्तू है, ये सत्तू जिस मतलब हमारे तरफ ये वाला सत्तू बहुत पॉपुलर है। आप चाहें तो बाज़ार से वो पिसवाया वो सत्तू भी कर सक ले सकते हैं। इस तरह से मैं दो पैकेट करीब हाफ के जी ये सत्तू है, एक पाव एक पैकेट में है, हाफ के जी दो पैकेट में यूज़ की हूँ। और इसमें सबसे पहले मैं अजवाइन डालूँगी। अजवाइन को अच्छे से हाथ से क्रश करके डालना बहुत ज़रूरी है। इसका पता ही है, इसका एक फ्लेवर अच्छे से बाहर निकल के आता है। साथ में मंगरेल इसमें अच्छे से भर के दिया जाता है दोस्तों, ताकि इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है पकने आग में जब पकती है तो। इसी के साथ मैं अदरक को इस तरह से चॉपर में चॉप कर ली थी बारीक, और मिर्चा दो से तीन चम्मच, क्योंकि थोड़ा चटपटा बन के तैयार होगी तो ही अच्छा लगेगा। और ये बल्क में बन रही है, बहुत ज़्यादा मात्रा में बनी। तीन चम्मच लहसुन में बारीक कटी हुई डाल दी हूँ। बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही है दोस्तों, धूप निकलने का नाम नहीं, ऊपर से पानी, धनिया की पत्ती और साथ में प्याज। प्याज एकदम अच्छे से भर भर के डालें, इसमें इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आप नहीं खाते हैं तो फिर स्किप करके मूली कटी हुई डालें, मूली बीट वगैरह कसी हुई डालें, उसका उससे भी उसका टेस्ट आता है। हींग भी डाल दी हूँ मैं, और साथ में तीन नींबू मैं गारी थी। आप चाहे तो आम का अचार, मोटी वाली मिर्ची का अचार, ये सब भी आप डाल सकते हैं, पर ज़्यादा खट्टा नहीं की हूँ मैं दोस्तों। साथ में हाफ गिलास कच्चा सरसों का तेल, यही तो इसकी जान है लिट्टी की, इससे इसका फ्लेवर बहुत हाई होके आगे आता है। इसको मैं अपने husband से सनवा रही हूँ दोस्तों, ये ज़्यादा है कुछ। इस तरह से टेस्ट कर ले रही हूँ। ये बहुत चटपटा बन के तैयार हुई थी, बहुत लाजवाब बनी है। और बैगन को और टमाटर को मैं इस तरह से कुछ पका ली हूँ और कुछ को मैं कुकर में उबाली हूँ। उसको अच्छे से आप चाहें तो चॉपर में चॉप कर दे, ब्लेंड इस तरह से। और बैगन को देखना बहुत ज़रूरी है। और मैं मटर को भी इस तरह से उबाल दी हूँ। मैं पर्सनली ये मुझे बहुत पसंद है।
बैगन के चोखा में मटर थोड़ा सा डाल देने से बहुत अच्छा आता है। और मैं लिट्टी का आटा लगा दी हूँ दोस्तों। और इसमें अजवाइन मंगरेल जैसे पड़ता है, नमक, अजवाइन, मंगरेल और थोड़ा सा मैं दही डाल के गूंदी हूँ और मोयन, घी का मोयन लगा दी हूँ। इस तरह से मैं इतना लंबा नहीं दिखा रही थी, वीडियो लंबी हो जा रही है तो मैं सारी स्किप कर दी हूँ। और इसमें मैं हाफ़ के जी के लमसम आलू और एक बैगन, अचार टमाटर मैं और डाल दी थी ताकि चोखा घटे नहीं। लोग इसमें चोखा भर भर के ही खाते हैं तो घटना नहीं चाहिए। बैगन का भरता या चोखा आप जो भी बोले, हम चोखा ही बोलते हैं दोस्तों। इसमें भी अजवाइन और जीरा का तड़का में मैं ले ली हूँ, सरसों का तेल ले ली हूँ दो बड़े चम्मच, और इसमें मंगरेल और राई ली। तेल गरम होने के बाद ही ये सब चीज़ें डालेंगे। और तेल देखिए बहुत अच्छे से गर्म हो गई है। तो जो चीज़ हम लोग बचा लिए थे, लहसुन, अदरक, वो थोड़ा थोड़ा बचा लिए थे भरते के लिए, तो वो सब भरते के लिए हम डाल देंगे। आप चाहें तो कच्चा भी खा, मतलब नीचे कच्चा भी बना के खाया जा सकता है, पर हमको इस तरह से अच्छा लगता है। इस, इसमें थोड़ा सा हींग भी डाली हूँ, ये मिर्ची डाल देंगे। आई बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। और यही ठंड के दिनों में ये खाया जाता है दोस्तों। अगर आपके पास जगह है तो ज़रूर गोईठे वाली, आग वाली, ये चूल्हे वाली लिट्टी ज़रूर लगाएं, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। अगर ये गर्मा गर्म तो अच्छा ही लगता है, ठंडे हो जाने के बाद भी अच्छी लगती है। ये बहुत ही ऑथेंटिक recipe है। और मैं दो इस तरह से टमाटर को काट के डाली हूँ, कच्चा टमाटर को, इसमें इसका फ्लेवर बहुत अच्छे से आता है। मैं जिस तरह से बनाती हूँ इस तरह से आप ज़रूर एक बार ट्राई करें और कमेंट में लिखें कि आपका चोखा कैसा बन के बना था। इस तरह से मैं अच्छे से इसको भून लूँ। नमक डाल देने से टमाटर थोड़ी सी बुशी हो जाएगी। और ये देगी मिर्च मैं डाल दी हूँ, कश्मीरी मिर्च जिसको आप बोलते हैं। इसका लुक बदल गया, तुरंत डालते ही इसका रंग बदल गया, देखने से लबाबदार लगने लगा। और इस तरह से इसको हम मैसर से जो बैगन और आलू ये सब डाले थे ना, तो मैसर से इसको अच्छे से मैश कर दिए हैं ताकि बैगन, आलू और टमाटर अच्छे से मिल जाए। सर छिलका अच्छे से मैं निकाल दी हूँ ताकि कोई भी खाते वक्त मुंह में ऑब्स्टिकल ना पड़े। इस तरह से अच्छे से दो से तीन मिनट भून दूंगी। और ये मटर तो उबली हुई थी ही, मैं डाल दी हूँ। अगर आप चाहें तो डालें, मुझे अच्छी लगती है और देखने में भी इसका लुखाई हो जाता है। और ये जब सब मतलब मैं गैस को बंद कर दी हूँ उसके बाद ही मैं प्याज डाली हूँ। इस तरह से डालने से ना प्याज का क्रंच बना रहता है, मुंह में आता है तो बहुत अच्छा लगता है। और धनिया पत्ती को बंद करके ही डालें क्योंकि अभी लिट्टी सिकने में टाइम जाएगा, आधा घंटे के ऊपर जाएगा। तो मैं इस तरह से रख दी हूँ, मैं मिलाई नहीं हूँ। इसको इस तरह से ढाँप दूँगी।
अगर आप मेरी वीडियो से ज़रा सा भी कनेक्ट कर पाते हैं, अर्चना हिडन recipe को सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। अब ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, बेल आइकन भी क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक पहुँचे। वीडियो कहीं से भी अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक करें और वीडियो नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट अपना ज़रूर करें दोस्तों। इस तरह से देखिए कितना छोटा छोटा लौवा लिए हैं, ज़्यादा बड़ा लौवा हम लोग नहीं लिए हैं। और आटे में थोड़ा सा मैं दही भी डाल के सानी थी ताकि आटा बहुत मॉइस्ट बना रहे। आप चाहे चाहे तो बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं। स्किन पतला होना बहुत ज़रूरी है। बहुत बड़े बड़े लिट्टी बनाएंगे ना तो खाने में टेस्ट नहीं लगेगा। इस तरह से आग
देखिए दोस्तों, ये आग वाली लिट्टी लग गई। सॉरी व्यूअर्स, ये पहले ही आग लगा दी है, हम खुद भी नहीं देख पाए। हमारे बिहार में इसी तरह से लिट्टी लगती है। अब तो पूरे ऑल ओवर इंडिया में इस तरह से लिट्टी लगा लगाई जाती है। और ये ढेर सारे फैमिली फ्रेंड के साथ मिल के खाएंगे दोस्तों। आज लिट्टी पार्टी चल रही है। ज़्यादा जल जाएगी। पलटो जल्दी जल्दी, नहीं तो पलटे में जलने लगेगा। तेरी मम्मी
आज से एक्सरसाइज चालू कर दिया, आज लेग वो किए और वो किए, सब चीज कर ली।
चिमटा ले लेना चाहिए था। तेरी
आग नहीं लगा इसमें, उस दिन तो आग लगा था।
आग लग गया, धाए धाए हो गया सब एकदम। ब्रीफली देखिए दोस्तों, कितना अच्छा से हमारा लिट्टी लग रहा है।
पता है मैं पूरा कर दिया आज, पूरा हेवी वाला एक्सरसाइज करा था।
राम लक्ष्मण भी आ गए हैं। राम लक्ष्मण, राम लखन, आप लोग पलटिए।
सुनो, पूरा आज हेवी वाला एक्सरसाइज करा, ये वाला करा और फिर ये डंबल वाला करा है, डंबल उठवाया आज वो करा है, उसमें से गलती से लगता वो कवर गया।
हाँ हाँ हाँ,
अब सही।
कटौती लिया है इसमें तो।
इस तरह से इसको हल्का हल्का हवा करें। अब बहुत प्यार से सीके जाती है क्योंकि बहुत धार ज़्यादा होता है तो थोड़ा सा आग को कम कर देना पड़ता है। और आटा को जिस तरह से आप पूड़ी का आटा लगाते हैं ना ना बहुत मुलायम ना बहुत हार्ड, उसी तरह से कचौड़ी के आटे की तरह ये लगती है। तो लिट्टी बहुत अच्छे से सींच के तैयार होती है, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लेती है। ये पूरे पचहत्तर सत्तर सत्तर पचहत्तर लिट्टी बन के तैयार हुई थी दोस्तों। घर पे कुछ लोग आए हुए थे तो लिट्टी की फरमाइश थी, तो इसीलिए हम लोग लिट्टी का ही प्रोग्राम रख दिए।
उतना रहे
बहुत अच्छे से बन के तैयार हुई और बहुत मज़ा भी आया। चूँकि हम उन लोगों को नहीं दिखा मतलब वो कैमरा में नहीं आना चाहते, इसलिए मैं नहीं दिखाई।
फैमिली को अच्छा
इस तरह से लिट्टी को झड़ना बहुत ज़रूरी है। आराम से ये झड़ जाती है। और कॉटन कपड़ा हो तो ज़्यादा अच्छे से झड़ती है।
वीडियो को बहुत स्किप करके दिखाई हूँ ताकि ये वीडियो बहुत बड़ी ना हो। इस तरह से फिर वो गंदा को फेंक दे। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। देखिए कितना शानदार बन के।